दोस्तों हमने poco F six को Realme G T sixty के साथ कंपेयर किया, वहां पर वो बेटर निकला। फिर उसके बाद हमने Poco x six Pro को Infinix G T twenty Pro के साथ कंपेयर किया, वहां पे वो बेटर निकला। उसके बाद हमने इन दोनों फोन को अपने क्रश और एक्स के साथ कंपेयर किया और गुड न्यूज, वहां पर भी वो बेटर निकले। लेकिन लेकिन हमने अभी तक इन दोनों को कंपेयर नहीं किया कि भाई दोनों में बेस्ट कौन सा है। हाँ, दोनों में पांच हजार रुपए के प्राइस का डिफरेंस है, लेकिन अगर दोनों में से Poco X six Pro better निकलता है तो भाई पांच हजार रुपये बच जाएंगे, या फिर सच में पांच हजार रुपये एक्स्ट्रा खर्च करके Poco F six खरीदने की जरूरत है वो जान लेते हैं, या फिर दोनों ही खरीदने की कोई जरूरत नहीं, किसी और ब्रांड का ही खरीद लेते हैं। सबसे पहले दोनों के थोबड़े की बात करते हैं। थोबड़े के स्पेक में ना दोनों के काफी ज्यादा सिमिलरिटीज है, जैसे कि six point six seven inches का एक one point five K AMOLED display, twelve bit का पैनल है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, H D R ten plus का सपोर्ट है। लेकिन आपको Poco F six में ज्यादा पीक ब्राइटनेस मिलती है ट्वेंटी फोर हंड्रेड निट्स की, उसमें एटीन हंड्रेड निट्स की है। तो अगर ब्राइटनेस को छोड़ दो तो बाकी सारी चीजें तो सेम ही है। तो मैं कहूंगा डिस्प्ले में दोनों ही सेम है। ऐसा नहीं कि एटीन हंड्रेड निट्स के साथ आप धूप में जाओगे तो आपको कुछ नजर नहीं आएगा, नजर आएगा, सब कुछ आएगा, जो देखना चाहोगे वो सब नजर आएगा। मतलब फोन की बात कर रहा हूं।
मैं तो कुछ और ही समझ रहा था।
इसके बाद आती है वो चीज जिसके लिए सारा कंपैरिजन चल रहा है, वो है परफॉर्मेंस। कैमरा के लिए तो कंपैरिजन चल नहीं रहा, और अगर कैमरा के लिए इन दोनों फोन को देख रहे हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, इससे बेटर ऑप्शन मिल जाएंगे। मोटो एज फिफ्टी प्रो है, और अगर कैमरा और परफॉर्मेंस दोनों बेटर चाहिए तो और पांच दस हजार रुपए खर्च करके दोनों चीजें मिलने वाले फोन भी मिल जाते हैं। लेकिन ये फोन स्पेशली परफॉर्मेंस को टारगेट करते हैं तो हम भी उसी चीज पे फोकस करते हुए चलेंगे। तो दोनों में आपको काफी अच्छे प्रोसेसर मिल जाते हैं। सबसे पहले Poco F six की बात करें तो उसमें Snapdragon eight S Gen three मिलता है। ये इंडिया का पहला फोन है जो इस प्रोसेसर के साथ आया, काफी अच्छा प्रोसेसर है और स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है, तो ज्यादा लोग मतलब देखते हैं स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर की तरफ कि भाई ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी, ज्यादा बेटर गेमिंग होगी और ज्यादा टाइम तक फोन को यूज कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि जो Poco X six Pro में Dimensity eighty three hundred Ultra मिलता है वो किसी काम का नहीं है, वो भी बढ़िया है, उसमें भी बढ़िया परफॉर्मेंस मिलती है। दोनों में L P D R five X RAM, U F S four storage है। तो अगर B G M I खेलोगे या फिर कोई और गेम खेलोगे तो दोनों ही प्रोसेसर डिसअपॉइंट नहीं करेंगे। हाँ, लेकिन ये मानना पड़ेगा कि एट एस जेन थ्री थोड़ा सा बेटर है उसके मुकाबले। उसके बाद दोनों में एंड्रॉइड फोर्टीन मिल जाएगा, तीन साल के अपडेट मिल जाएंगे और एंड्रॉइड अपडेट, और चार साल के सिक्योरिटी पैच अपडेट मिलेंगे। दोनों में अच्छे खासे आपको फाइव जी बैंड्स मिल जाते हैं। इसके बाद बात आती है कैमरा की। बात बात
दोनों अलग अलग होते हैं क्या?
तो दोनों में आपको ड्यूअल कैमरा सेटअप मिलता है। वैसे Poco X six Pro में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, लेकिन वो दो मेगापिक्सल का फालतू कैमरा जिसको मैं कंसिडर नहीं करूंगा। तो Poco F six में आपको पचास मेगापिक्सल का मेन मिल रहा है, आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड। वहीं पर आपको Poco X six Pro में चौंसठ मेगापिक्सल का मेन मिल रहा है और आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है। और अगर मेन कैमरा से कुछ रिकॉर्ड करना चाहते हो तो दोनों से फोर के में रिकॉर्डिंग कर सकते हो। हाँ, आपको Poco F six में four K sixty F P S का ऑप्शन मिलता है, उसमें four K thirty F P S का है। ध्यान रखना कि खुद को या फिर घर वालों को रिकॉर्ड करना, किसी <clears throat> समझ गए ना।
हम मालूम है तेरे बाप को मत सिखा, चल।
और पोको एफ सिक्स में बीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, उसमें सोलह मेगापिक्सल का कैमरा, दोनों का डिसेंट है, मैं नहीं कहूंगा कि बेस्ट है इस प्राइस में, लेकिन ठीक है, काम चल जाता है। उसके बाद दोनों में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, दोनों में फास्ट चार्जिंग है, लेकिन ज़्यादा फास्ट आपको पोको एफ सिक्स में मिलती है नाइन्टी what की, उसमें सिक्सटी सेवन what की है। उसके अलावा दोनों में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर है, वाईफाई सिक्स मिलता है, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट फोर है, एन एफ सी का सपोर्ट है। और प्राइस की बात करें तो दोनों में आपको eight G B plus two fifty six G B variant base variant मिलता है, जिसकी प्राइस पोको एफ सिक्स की थर्टी थाउजेंड है और पोको एक्स सिक्स प्रो की ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है। तो अब आता है कंक्लूजन पार्ट की, भाई दोनों में से बेस्ट कौन सा है। पांच हजार बचा के पोको एक्स सिक्स प्रो खरीद लेते हैं या फिर पांच हजार रुपए एक्स्ट्रा उड़ा के पोको एफ सिक्स लेना चाहिए। तो मेरे हिसाब से तो देखो तीन साल के अपडेट दोनों में मिल रहे हैं, तो दोनों सेम एंड्रॉइड सेवनटीन तक जाएंगे और कैमरा दोनों का डिसेंट है, डिस्प्ले सेम मिल रहा है। परफॉर्मेंस में थोड़ा सा फर्क है, लेकिन पोको एक्स सिक्स प्रो भी परफॉर्मेंस में बेटर है, बेकार नहीं है वो। और पांच हजार रुपये एक्स्ट्रा खर्च करके सिर्फ और सिर्फ परफॉर्मेंस में थोड़ा सा एडवांटेज लेने के लिए पोको एफ सिक्स खरीदना मुझे वो स्मार्ट डिसीजन नहीं लगता। तो मेरे हिसाब से तो पोको एक्स सिक्स प्रो में जो परफॉर्मेंस मिल रही है वो इनफ है। एक टाइम पे तीस हजार के नीचे one of the best phone कहते थे उसे हम, अब उसके बाद और थोड़े अच्छे फोन आ रहे हैं तो हम उसको थोड़ा सा मतलब नीचे की तरफ मतलब शिफ्ट कर रहे हैं, लेकिन मेरे हिसाब से उसकी परफॉर्मेंस इनफ है। लेकिन अगर आपको चाहिए भाई और बेटर परफॉर्मेंस तो जा सकते हो अगर आपके पास ज्यादा पैसा है तो, लेकिन सच में बजट का उतना इशू नहीं है, आप एक्स्ट्रा खर्च कर सकते हो। तो और पांच हजार रुपए ऐड करके आप आईकू नियो नाइन प्रो ले सकते हो, उसमें आपको कैमरा भी अच्छा मिल जाएगा। तो मेरा तो यही ओपिनियन था। बाकी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।